लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए टीवीवर इंडिया लाइफ को सब्स्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दवाना मत देए इस जागरन फोरम में प्रमुक रूप से उपस्टिश उप्तर प्रदेश की राजिपाल स्री मत्री अनंदी बेन पटेज जी दैनिक जागरन समू केशेयर में श्री महेंदर मोहन गुप जी प्रमुक संपादक स्री संजे गुप जी गर्मान मतितिगर्ण देवियो और सचनु आज इस कारकम में आने पर मुझे लगबख दस मिनट की बेड़ी लेकिन मैं संजे जी से पूच रहा था कि इस कारकम के आयोजन में भी जो है लगबख एक बरस की बेड़ी इस कारकम की कलपना हम लोगों ने पिछले बरस की इस्थान भी ते हुगा था लेगन दुरभाग से कोरोना महामारी के कारण वो सभी कारकम इस्तकित होते गए और सच्पुच में देखा जाया तो ये विश्व्यापी महामारी के कारण जो विकास पत्पर या विकास की यात्राएं हैं मान और समाज की उसमें भी कहीं ने कहीं ब्रेक लगा वो भी बहुत पीछी लेकिन कोरोना भी गया नहीं सावधान भी हम सबको रहना है मैंन मोहन जी और इस दैने करणा परिवास से मेरा वर्वसों का सम्मान इसलिए नहीं कि मैं कानपुर्का हूं बलकि अन्न कई कारण स्वग्डी नरेन मोहन जी जब मैं राज सवा में था तो बेरे सर्यों जी और मैंने उनसे बहुत कुछ सीखा और सही माइने में जब हम कानपुर्से दिल्ली के लिए है जब हम दोनों जोग चलते थे लगनोव सताव्डी चलती है उन दिनों उतमें बात करना आज भी है तो उस समय है इसका अराइवर टाइम में लखनोव से चल करके कानपुर्क में लग्वूर्वर्क पांच वजे पांच बजे दिपांच जब आते थे अपना टिफिन लादे और मुझे कभी भी आज तक जब भी उन्हों ने साथ में ट्राइविल किया है तो मुझे पेन के खाने से हमेशा बंचित रखा आग्रे तूर्वर कि कोविन जी आज रात्री का भोजन आप हमारे साथ ही करेंगे और मुझे तिफिन दिखा चुकी तो मैं कहता था आप अपने लिलाएओं ना कर ने ने मैं कई लोगों लिलाएओं मैं आप लिए उनसे बरावर सब पर राजसवा में हमें दूसरे कि सायोगी रहे इंदूसर से सीखा बैट मैं कहूंगा कि मैंना उसे अधिक सीखा और एक बड़ा एक जिस प्रस्ट भूमी से मैं आता हूं और वो जिस प्रस्ट भूमी से निकले उसमें जमीन आसमान का था मैं ग्रावियर परिवेश से निकल करके आया और वो एक साधन संपन्न और प्रतिस्ठिक परिवार में जन्मे और महां से आगे पढ़े एक जिए जो उन् कभी-कभी हम कहते थे, जब हम लोग राजसवान मिलते थे, तो मुझे प्रातर जब बैठके होती थी, उसमें कहते थे, कि कोभिन जी, आज हम लोग प्रदानमंत्री जी से मिलेंगे, अचल जी प्रदानमंत्री हुआ करते थे, तो मैंने का रही, एक प्रोटोकोल होता है, मरि प्रदानमत्री कारालय ने ले गए एक लिखा नरंद मोहन गुप, रामनाथ कोविंग, दोनों किसलिप अंदर वेर्धी प्रदानमत्री जी बैठे हुए तो बुला लेते थे, नहीं होते थे, तो लोग कहते थे नहीं, आज हो पाएगी मुला साथ, नहीं हो पाएगी तिकाल तो मैं उनको ये कहता था, हाँ वो मुझे कहते थे, मैं कहता था कि आप बार बार प्रदानमत्री जी से क्यों मिलने की भारता, तो कहते थे कि देखो, मैंने एक बात और पूछे, आपको संकुछ नहीं रखता है, बार बार प्रदानमत्री जी से देश के प्रदानमत्री से में मिलें का हैं तो उनोंने कहा कि को भी इंसान हैं हम दोनों बराबर होएं पिर किस बात का तक किस बात का हुआ हमारे प्रदानमंकी ने देश की प्रदानमंकी मैं देश का ना गरिक हूँ यह उनकी जो सोच थी उस सोच को मैं आज भी यार करता हूं कि उससे विक्ति का जो मनोबल है कान्पिटेंस लेविल है उसको कितना उपर दिया हुआ मैं नमवान जी इस पूरे परिवाद से मेरा संबंद रहा है और यह केवल कारण है जिसके कारण मैं मैं इस मीडिया समूँ के कारकाम में आया यह मैंन महुंजी जब मैं राजसभा का संसत था यह भी थे संसत कि देख हम दोनों अलग अलग पार्टीज है लेकिन पढ़ उसी था शाओ तर्णु में में रेपन और पच्पन में रहता था और वही साथ जो है वो सत्तामन में जिसमें की मैं मेरा राजसभा का कारकाल पहले बीच चुका था उसमें वो आतार का था इस पर कारका एक जो जुड़ाव रहा है बरसों तक का और उसके परशाथ और वो सम्मंद जो है उसको इन लोगों ने भी निभाया और मैं भी प्रयास करता रहता हूं कि मैं भी निभा सकूं ये जो पारस पर एक सम्मंद विक्तियों के होते हैं वो उसकी एक अनूठी कहानी होती है उसका एक संयोग होता है उसकी अलग से किमिस्ट्री होती है और ये आपको कहां से कहां तक ले जाती है और क्या से क्या आपको बना देती और क्या से क्या सीखने को मज़ूर करती है इस प्रस्ट भूमी में मैं अब अपनी बात सुन करता हूं अपनी इस यात्रा के दोरान मुझे बावा विशुनात के दिविदर्शन का सोभाग मिला सही मायने में वारा नसीख या बनारस हम कहें उसकी पैंचान ही जो है उबावा विशुनात से हुआ मागंगा की संध्या आलती में भाग लेने का उसर भी मिला बावा विशुनात से सभी देशवासियों से मैंने स्वास्त और सम्रद्धी का आसिरवाद प्राप्त लिए मैं स्वयम को करतार्थ अनभो करता पिछले द्रस्पत्वार के दिन पूरे देश बर में और पूरे याईयों कहें पूरे विश्व में स्रद्धाल्मों ने महाशुरात्री का परविमित मनाया हम सब जानते हैं कि शिव का अर्थी ही होता है कल्या मुझे बताया गया है कि बनारस में एक और अनूठी परमपरा है यहाँ परमपरा है बहुत है लेकिन मैं केवल एक परमपरा का उनलेख करना ज़ाता हूँ महाशुरात्री के अउसर पर स्युजी की बारात निकरती है जिसमें समाज के हर वर्ग के लोग बड़ी संख्या में सामी है उसकी विसेश्टा यह है पराया जब किसी की बारात निकलती है तो उसी वर्ग या उसी समदाय के लोग इकत्रे तो करते बारात के प्रोसेशन में भागीदार बनते हैं लेकिन श्युखे बारात वो कलपना को आपकी समावेशी अंपना पर आधारे और समाज प्रोसें लोग उनको लगता है कि यह वो अपने ही में अपने परिवार का ही श्युजी जो बने है वो अपने परिवार का ही दूना है हर कोई अपने को सिव से जोड़ता है उस पराद में सामिल होने के लिए साथ सज्जा की आवश्कता भी नहीं होती ये सहजता ही बनारस को दूसरे सहरों से अलग करती मेरा मानना है कि जिसे पर हम लोग चर्चा के लिए कात्रत ये कार का मायुजेत हुआ है, आज से प्रारम भोने वाला है, मेरा मानना है कि गंगा और हमारी संस्कति एक दूसरे पर आधारेका है, इनको अलग नहीं किया जा सकता, एक दूसरे के पूरग हैं, या यूं हम कहें कि एक दूसरे का अस्तित तो एक दूसरे पर निरु इसी मां गंगा का शुद्ध होना हमारे परियावरण की स्वक्षता का एक मात्पूर मापदन्टी नहीं परसों गंगा आति में हम सब ने गंगा की स्वक्षता के संरक्षन और संबर्दन का संकल्प नहीं हुदा गंगा परियावरण और संस्कृती का संरक्षन और संबर्दन हमारे देश के विक्राश का पाधार अइसे महत्पूर विषय पर जिसको हम कहें कि सामाजी सरोकार से संबर्दन उस पर चर्चार्टा आरोजन बहुत ही प्रासंगित है इस विषय पर गेहन मंथन निरंतर होते रही है एक मंथन से काम नहीं चलने बारा निरंतरता इस गंगा की निरंतरता को हम देखेंगे तो उस पर हमारी उसकी निर्मलता अबिरलता को बनाए रखने के लिए भी हमारी जे चिंतन है मनन है वो भी निरंतर होते रहने चाहिए और मैं समझता हूँ कि ऐसे मन्थनों से निकले अम्रित से जन जन के कल्याण का मार्ग प्रसस्त होगा इस आयोजन के लिए निरंतर अस्तित वाली विश्व की प्राचीनतम नगरी कासी से बहतर कोई और स्थान नहीं हो सकता अता इस चर्चा को कासी मैं आयुजद करने के लिए मैं जागरन समोग की सराहना करता हूँ देवी और सजनों मैं स्वयम को भी मा गंगा की करूरों सम्तानों में से अपने को एक मानता हूँ मेरा जन्म गंगा के किनारे बसे कानपुर दिहाद के गाउं में हुआ मेरा बच्पन, छात्र जीवन और युवा वस्ता सभी गंगा के सानेदे में ही बिते मुझे गंगा के उद्गम इस्थल गंगोत्री की यात्रा करने का भी सवभाग मिला और यहां तक की सन 2006 में मुझे कैलासमान सरोवर की यात्रा को सुवशर मिला जिसे एक प्रिछलित लोग मानता के अंसार गंगा का अद्रस उद्गम इस्थाल भी माना जाता है लेकिन यह हमारा सानिद गंगा के साथ जो हमारा सानिद मेरा विप्तिगत वो समात यहीं पर समात नहीं होता है बिहार का जब मैं राजजिपाल था उसकी जब मुझे जिम्मेदारी मिली तो वहां भी मा गंगा के अंचन में काम करने का अवसर लगवग दो बर समा राजजवा का जब मैं सांसत था तो उस समय खरी द्वार में गंगा के किनारे इस्थित्पुष्ट रोग्मियों के बच्चों के विकास और उत्खान के लिए जो विद्याले चल रहा थी उस विद्याले में छात्रावास के निर्माण में अपनी सांसर निदी के एक बड़ी धन रासी का उपयोग करने का मुझे अवसा रहा हुआ मैं जब इन सभी घटनाओं को जोड़ कर देखता हूं तो मुझे लगता है कि गंगा की पवित्रता निर्मलता और अविरलता सदयू मेरे जीवन में मार्ग दर्शन बाप्रेगना के प्रमुप्स रोट रहे हैं और आगे भी बने रहे हैं वस्तुता हा हमारे जीवन मूल्यो में गंगा की पवित्रता का आर्थ है कि हम मन बचन और कर्म से सुद्ध बने गंगा की निर्मलता का अभिप्राय है कि हम निर्मल हिर्दे के साथ हम सब लोग जीवन बिताएं और गंगा की अभिरलता का तात्पर है कि बिना रुके हुए अपने जीवन पर हम सतत आगे परियाप्त नहीं है। देवी और सज्जनों, गंगा को किवल सिर्फ एक नदी के रूप में देखना परियाप्त नहीं है। गंगा भारती ये संस्कृती की जीवन धारा है, तथा अध्यात्मा और आस्था की समभाहिका है। हमारे देश में ऐसी मानता है कि भारत की सभी नदियों में गंगा का अंसा है। गंगा के प्रती अनुराद, देश के उत्तर से दक्षण वा पूरव से पस्चिम तक फर जेगे प्राप्त। अनेक स्रद्धालू भारत से गंगा जल ले जाकर विदेश की नदियों में प्रवाहित करते हैं। और इसक्रकार उन नदियों को भी अपनी आस्था से चोड़ लेते हैं। इतना ही नहीं आस्थावान लोग तो अन देशों की नदियों में भी गंगा का ही रूप देखते हैं। मुझे याद है कि मैं अपनी मौरिसस यात्रा के दोरान मुझे वहां बसे भारत बासियों ने गंगा तालाप का दर्सन कराया। संभूता आप लोगों मेंसे भी किसी को जाने का आउसर मिला होगा। ऐसा लगता है कि हमारे देशवासी जहां भी जाते हैं। वह अपने ह्रदे में गंगा को लेकर जाते हैं और उहा किसी न किसी रूप में स्थापित कर लेते हैं। लेकिन गंगा की पवित्रता और गंगा की महत्ता यह समाथ नहीं होती है। हम भारत वास्यों के लिए गंगा का इतना महत्व है कि यदि व्यक्ति डेथ बेड़ पर जब जाता है तो उसकी भी एक अंतिम एक्छा होती है कि गंगा जलकी एक बूंद यदि हमें मिल जाए मेरी जीवभा पर पड़ जाए तो शायद में सीधे स्वर्ग जाए एक कल्पना तो उसमें नहीं जाना जाएता हुआ उसकी सच्चाई और उसके लिए लेकिन यह जो स्रधा है गंगा के प्रति वो इसको दर्साती है किस प्रकार गंगा ने भारत वासियों को विश्व के कोने कोने में मात्र भूमी के साथ साथ देश की संस्कृति और परंपरा के साथ जोड़ा है और ऐसी जोड़ा है कि जीवन जब प्रारंब होता है तब से और जीवन का जब अंत वता है वस्तुता गंगा भातबासी की पहचान के कई पहचान है उन्हें प्रमुख पहचान का जो एक संभाई का है वो है गंगा और यह जर्ण भावना ही लोगप्रिय गीप में समाहित है और परलक्षित भी होती है और उसको उन्होंने कहा भी है अपनी पहचान के लिए हम उस देश के बासी हैं जिस देश में गंगा बैठी है एक गंगा का एक जीवन में आपके हर किसी के जीवन में एक ऐसा लगता है कि गंगा के बिना हमारा जीवन अधूरा है कहीं न कहीं, किसी न किसी रूप में, कोई भी इस्वा रूप हो, ओ गंगा से हमारा जुड़ाव दिखता ही है, और कुछ नहीं होगा, एक यदि मिलते जुलते भी पारस्पिरिक चिंतन मनन में भी यदि गंगा का नाम आता है, तो लोगों को मैंने देखा है, इतनी सर्था के कारण वो इस परकार से नमस आता है, गंगा के लगाओ, ये केवल एक विसेश समुदाय या विसेश संप्रदाय के लोगों के साथ नहीं देखा, हर भारत बासी के साथ देखा, यही विसेश था है, मुझे बताया गया, एक उलेख मुझे बताया गया कि गंगा के लगाओ के अदबुद उधारन, बिस्मिल्ला खांसाथ के संस्पणों में पाए जाते, उनसे कई संगीत प्रेमी उन्हें मुंबई में बसने का अनुरोध किया करते थे, बहुत बड़े कलकाद थे, विस्विक्षा जब मुंबई में अपना प्रदर्सन करते थे तो वहां पर भी हमारे उत्तर भारतिये बहुत सारे लोग हैं, तो उनको आगरे करते थे, कि खासाब आप मुंबई में बस लाइए, तो उनका उत्तर क्या था, मैं यहां तो बस जाओंगा, मुझे आप वारानसी से मुंबई तो ले जाओगे, लेकिन मुंबई में गंगा कहां से लाओगे, एक यह जो प्रस्णित अपने सुवचिंदकों को जो संकेत देते थे, उसमें बास्तविक्ता नहित थी, कि गंगा का क्या आर्थ है, गंगा का क्या मार्थ है, इस देश के हर भारत आशिक है, देवी और सर्जनों, गंगा तो था उसकी सायक नदियों का छेत्र देश के ग्यारे राज्यों में फ्हला गए और इसे गंगा रिवर बेशन का नाम भी दिया, एक आकलन के अंचार इस छेत्र में देश की 43 कृत्सर गंगा निवास करती है, ये सबसे घनी आवादी वाला छेत्र भी, गंगा रिवर बेशन की सब्वेता को जलिये सब्वेता भी धा जा सकता है, गंगा जल सच्मुच में जीवन जल है, इसी लिए गंगा रिवर बेशन में जल संरक्षन करना तथा बाड़ वा कटान को कम करना दोनों ही जलूरी है, इन दोनों देशियों के साथ गंगा की स्वक्षता और परियावरण के संरक्षन का लक्ष भी जोड़ा हुआ, गंगा और परियावरण को ध्यान में रखते हुए संथ 2015 में नमामी गंगे नामक एकी कर्थ गंगा संरक्षन मिसं कारक्रम की सुरुवात की, मुझे संतोस है कि सरकार द्वारा किये गए इस मिसं के अच्छे परणाम दिखाई देने लगे, लेकिन अभी हमने लक्ष हासिल नहीं किया, गंगा को निर्मल बनाने के लिए रिशी केश से गंगा सागर तक बड़ी समता के सीवे स्टीटमेंट प्लांट भी लगाएता हुए, भारत के प्रधान मंत्री और वारानसी के हमारे सांसत्त प्रतिने दी, श्री नरेन मोडी जी ने गंगा की स्वक्ष्टा और कासी के वाईभो को बढ़ाने का बीड़ा उठाया, तता इस दिशा में भागीरत प्रयास की किया, आप सबको याद होगा कि असी गाट की सफाई करने के लिए प्रधान मंत्री ने स्वयंग फाउड़ा चला कर घाटों को स्वक्ष्ट बनाने के अवियान की स्वरुवाथ ही थी, ऐसा हमने विश्व में कहीं कोई प्रधान मंत्री ने देखा हुगा, मुझे बताया गया है कि बनारस के घाट अब तुलना आत्मक द्रिस्टी से काफी साफ सुथे हैं। गंगा नदीवा घाटों तथा बनारस सहर में स्वक्ष्टा पर जोड़ देने के कारण, ना केवल परियावरन संरक्ष्ण को बल मिला है, बल कि परियाटकों के लिए बनारस की यात्रा और अधिक आनद दायक होगी। मात्मा गांदी को सन 1916 की बनारस की अपनी यात्रा के दोरान, वेश्वनात मंदर की सक्री और गंदी गलियों को देखकर बहुत कस्ट हुआ था। वे इस बात से भी छुद्ध थे कि गंगा की किनारे बसे सहरों की सारी गंदगी गंगा में परवाहित की जाती हुआ। मेरा भी अनभव है कि जहां मैं पला बढ़ा उस कानपुर सहर का उस जोगी कच्रा भी गंगा में बहाया जाता था। दसकों तक ही होता रहा है। मुझे अब ये जानकर प्रसनता होती है कि कानकुर की ट्रेनरी वा सीवे से निकलने वाले प्रव्यूसित जलको साफ करने और सहर के कूड़े कच्रे के समचित नस्तारों पर तेजी से काम किया जा रहा है। देवी और सच्जुदू इस बार कासी विश्वनात मंदिर परिशर के नए स्वरूप एवं आसपास के छेत्र में हो रहे परिवर्तन को भी देखकर मुझे प्रसनता होती है। जैसा कि मैंने कहा था विश्वनात मंदिर की सक्री गलियों और गंदी को देखकर गांदी जी वेथित हो गए थे अब परिस्तिती बदल रही है। निकट भविस में ही मंदिर का एक भव्य स्वरूप देशवासियों के सामने होगा। कासी विश्वनात मंदिर दथा आजपास के परिसर का ये नया सुरूप रानी अहलियावाई होलकर और महत्मा गांदी की आशाओं के अनुरूप होगा। कासी का ये बदलता सुरूप अपनी पुरातनता को भी संजोए हुए। परंतु पुरातनता का मतलब जड़ता नहीं है। किसी भी देश्वा समाज की जड़ता उसके लच्छे और पतन का कारण बनती है। इसलिए बनारस के लोगों से मेरा आग्रह है कि पुरा तनता और आधनिक्ता के बीच संतुलन स्थापित करे। हमारी परंपरा में एक सुक्ती है। चलती एकेन पादेन, तिस्थती एकेन बुद्धिमानक। अर्थाद बुद्धिमान विक्ती का एक पैर आगे बढ़ता है और दूसरा पैर जमीन पर रहता है। आगे बढ़ा हुआ पैर आधनिक्ता का है तथा जमीन पर टिका हुआ पैर हमारी परंपरा और प्राचिनिता का है। निरंतर आगे बढ़ते रहने के लिए परंपरा और आद्धिक्ता के बीच सामंज़ से का होना अन्ज़ार यही सामंज़ से सस्टेनेवल डेबलप के लिए भी ज़रूगी गंगा को स्वक्ष रखना परियावरण का संदक्षन करना और हमारी संसकती और धरोहर को सम्रद बनाना केवल सरकारों का काम ने बलकि सभी देश बाचियों का सामाजी को और रख्टिगत दाइत भी इस सोच को देश ब्यापी इस तर पर अपनाने और आत्पसाद करने की जरूरत है यह प्रसनता की बात है कि पिछले कुछ वरसों के दौरान लोगों में जागरुपता बढ़ी है अनेक संगटकों, विविनकार छेतर के लोगों, विसेश करमीडिया कर्मियों ने तथा गंगा के किनारे बसे ग्रामबाचियों ने गंगा की स्वक्षता के लिए सराहनी योगदान दिया है देवियों और सजरुन, बनारस में अध्यात्म, साहित्य और संगीत का अजबुद संगम रहा है आज से लगबख 26 सो वर्स पहले इसी छेत्र में इस्थित, सारनात में गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम संदेश दिया था आदी संकराचार को कासी में ही ये ज्ञान प्राप्त हुआ था कि सभी प्राणियों में एक ही ब्रह्म ब्याप्त हूँ इसी कासी में संत रविदास और संत कवीर से लेकर गोश्वामी तुलसी दास तक की परंपरा ने साहित्य और अध्यात्म को विशालता दी रूर वादी का विरोध किया तथा ज्ञान समता और शवहर्द का प्रकास पहलाया यहां के समरस समाज के तानेबाने को यहां के मला, भुनकर और साधू संत बिसेश को रूप परदान करते रहा कासी देश के सरवाधिक भारत रतनों की जन विस्तिली व कर्म बूमी भी रही है लाल बाधुर सास्ती, डाक्टर भगवान दास, उस्ताद बिस्विल्ला खां और पंडित रवी शंकर बनारस में पैदा हुए और यहीं उन्होंने अपनी प्रतिभा को तरासा इनके अलावा महमना मदनोहन मालविये ने बनारस को ही अपनी मुक्र कर्म इस्थली बनाया इस तरह आपके सहर के पांच भारत रतनों ने उत्कर्ष्टता और राश्टर सेवा के अदभुद प्रतिमान इस्थापित किये और जिसका हम सभी जो वारान सी निवासी हैं हम सबको गौरब होना चाहिए हैं देवी और सज्जुनों हमारे देश के एक बहुत बड़े भाग में परियावरण और संस्कृती का संरक्षन वा संबर्दन तभी हो सकता है जब गंगा की धारा अविरल वा निर्मल बनी थे संत कबीर ने भी कहा था कि कबीरा मन निर्मल भया जैसे गंगा नहीं उसकी तुलना उन्होंने कि यानि गंगा जलको ही निर्मलता की सबसे बड़ी कसोटी माना जाता था संत रविदाज की पावन गंगा को ही मन की निर्मलता का आदर्स मानते थे इसलिए उन्होंने कहा था मन जंगा तो कठोती में गंगा पिछली पेड़ियों के लोग कासी में गंगा इसनान करने से पहले घर से इसनान करके जाते थे ताकि गंगा मैली ना हो इसलिए आज हम सबका दाइत बन जाता है कि गंगा को एक बार फिर निर्मलता के उस इस्तर पर ले जाएं जिसका विबरन हम संत कभीर, संत रविदास तता प्राचीन काल के रिशी और मुनियों की बानी में पाते हैं उसी इस्तर की स्वक्षता को प्राप्त करने का लक्ष लेकर नमामी गंगे तता अन्मल अवियान चलाए जाए जाए देवियों सजनों, देश के एक प्रमुक समाचार पत्र समूद वारा आयुजित इस फोरम में पत्रिकार्टा का उल्ले सहज भी है और प्रासंगिक भी गांदी जी स्वयम भी पत्रकार थे, गांदी जी के समकालीन पत्रकारों में महावीर प्रशाद, दुवेदी, गड़ेश संकर विद्यार्थी, बागु राव विश्णू पराड़कर और मुन्सी प्रेम चंद जैसे संपादा थे कासी में सक्री रहे बागु राव विश्णू पराड़कर जैसे विभूतियों ने भारत की पत्रकार्था को नए आयाम उन्होंने राश्ट्रपती, संसद और समिधान जैसे नए सब्दों से हिंदी को सम्रद दिखिया उनके समय में पत्रकार्था का स्तर इतना उंचा था कि उसे साहित्य का ही अंग माना जाता था उस्पीरी की पत्रकार्था के आधार पर आधार में राश्ट्रिय और सांस्कृतिक उत्थान की भावना थी उन सभी ने भारतियता पर बहुत बल दिया था गांदी जी ने सन 1919 में यंग इंडिया में लिखा था मैं कोट करता हूँ कि देशी भासाओं के अख़वारों की कितनी ज़्यादा जरूरत मैसूस की जाती है मुझे यह सोचकर गर्व का अनभव होता है कि किसानों और मजदूरों के बीच मेरे पत्र के इतने अधिक पातक है भारत की आवादी के 90 प्रिशत लोग इसी वर्ग के हैं अंग्रेजी पत्र पत्र का हैं तो भारत की विशाल आवादी के इस अगात तागर का एक तट भर भी छूपात अनकोट गांदी जी के इन विचारों के परिपेक्ष में दैनिक जागरन सहत भारती भासाओं में छपने वाले समाचार पत्रों की बढ़ती लोका प्रीता बहुत महात पोड है विभिन आकलों के अनुशार आज देश में सबसे अधिक पढ़े जाने वाले समाचार पत्र भारती भासाओं में छपते हैं और इसके लिए आप सब बधाई के पाथ साथ ही समाज और देश के प्रती आप सब की जिम्मेदारी और भी बढ़ गई है देवी और सजनों इस फोरम के जरिये सामाजिक सरोकार से जुड़े मुद्दों पर चर्चा करने और मुद्दों पर समाज को जिम्मेदारी का एसास कराने का दैनिक जागन समू का ये प्रियास अतियंत सराहनी है मुझे विश्वास है कि इस आयोजन में होने वाले विचार विमर्स से गंगा परियावरण और संस्कृती के पारस्परिक सम्मंद के विशय में सजक्ता तथा सक्रीता बढ़ेगी मैं आशा करता हूँ कि चर्चाओं की ये स्रंखला गंगा को स्वक्ष परियावरण को बेहतर एवन संस्कृती को सम्म्रद बनाने में बहुत सार्थक और उप्योगी सिद्ध होगी धन्वाद जैहित